क्वेशन था इंफानाइट लॉंग लाइन चार्ज अफ चार्ज डेंसिटी रो एल इकल इकल तू 30 नैनो कूलॉम पर मेटर ठीक है इस लोकेटेट अट एक्स इकल तो 1 and y equal to 2 for all z मतलब यह पता है कि आपको z axis के लाओ वो जो आप में line charge है वो ऐसे रखा है ठीक है for example यह मेरी x axis है this is y axis और यह z axis है ठीक है आप x equal to 1 यानि यहाँ पर यहाँ यहाँ पर एक चार्ज रखा है कि इन्फाइनाइट लॉंग चार्ज आज इस पर्टिक्ला पॉइंट पर फील्ड निकालनी है इस ओरिजन पर फील्ड निकालनी है कोप है यह अधी जनी है यह लाइन चार्ज क्या होगा यह अला पॉइंट होगा x equal to 1 y equal to 2 और उस पूरी लाइन पर z axis जो भी coordinate है z चाहे इदर चाहे इदर चाहे इदर चाहे इदर अब अगर आपको याद हो तो हमें यह बताए कि e प्रो जो है वो क्या है यह रो एल डेवाइड बाई 2 पाई epsilon 0 रो और अगर यह वेक्टर की बात करूंँ मैं तो शीदे-शीदे भी कें लायड अगर अगर यह रो यहां पर आपको रोल गिवन है रोल गिवन है रोल गिवन है थर्टीन नैनो पूलोंब पर मीटर आपको ट यह रखा था, by default, you will assume it as a free space medium, so free space में है, 2 और pi constant है, epsilon 0 के value गिवन होती है, कितने होती है, free space के हम दर, 8.85 उन्ट एंट बार, minus 12, yes sir, यह आप रख्दोगे as it is, उसके बाद आपको के वल यह दो चीज़े निकालनी है, एक row और एक a row क्या, ठीक है, now, row अगर हम देखें, तो row क्या होता है, row is the minimum distance from line charge to point at which we are calculating field, at which field is calculating यह होता है ना, अब आप मुझे बताओ, अगर मैं एक, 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 एक स्ट्रेट लाइन, ब्रॉपर, यह स्ट्रेट लाइन, और मुझे कहा जाए, कि आपको इस particular point से, इस wire, इस line की minimum distance निखालने, तो बताओ, क्या होगी, the minimum distance will always be like this, perpendicular distance, अगर मुझे इस line से, इस particular point पर perpendicular डालना है, इस particular point पर perpendicular डालना है, इस particular point पर perpendicular डालना है, इसर भालना है, इस अब में इस particular point को देखो, आफ एसे निकाल लो, ऐाथ रस तरहां 1, यह वाली value है two, तो यह वाली value ى प terrUE आपकाल सकते हो, ROW जाएगी यह वाली value, यह पॉइंट क्या होगा, 1,2,0 यह सर, ठीक है, तो, X2-X1 का स्क्वार फ्लस y2-y1 का स्क्वार, प्लस z2-z1 का स्क्वार का अंडरूत, यह सर, इतना यह जाए है, 1,4,1,4,5 एक स्क्वार, यह सर, अब आपको दो चीजे निकालनी है, एक तो रो और एक निकालना है, A row cap A row cap मतलब इस line से इस point की तरफ का vector इस line से इस point की तरफ का vector कुछ ऐसे कि वो minimum distance को follow करे यानि minimum distance को follow करने के लिए ये दो point आपको given है ये दो point आपको given है आपको क्या निकालना है इन दोनों points की विज़का vector निकालना है और जब point vector की direction उदर की तरफ है इसका मतलब ये वाला last point होगा ये वाला first point होगा ठीक है that means arrow will be 0 minus 1 A x cap plus 0 minus 2 A y cap plus 0 minus 0 A z cap तो ये आगया आपका कितना minus A x cap minus 2 A y cap अब आप E rho यानि असके मैंने रू की value निकाल होगा वो कितना आएगा वा आएगा rho L divided by 2 5 Epsilon not रू 13 L L N for meter divide by 2 into 3.14 into 8.85 into 10 10 पावर माइनस 12 एंतो रूट 5 यह आ गया और अगर मुझे यह वेक्टर से ही है तो मैं यहां पर A2 cap और अगर दूँ तो इसकी मुल्टिप्लाइब कर देंगी है माइनस AX cap माइनस 2 A1 cap अब आप यह सॉल कर लेना और जो भी आंसर आए अगर आप कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं करोगे तो आंसर यह है इसको सॉल करोगे थोड़ा सा और उसके बाद मैंने मिस्टेक मैंने यह करी मैंने 1-0 करके लिया है तो वह माइनस ही वज़े से गलत हो गया आपको यह पता होना चाहिए कि हम लाइन चार्ज से पॉईंट रिकालने राइख तरफ़ा तो ऐन suited राइन पर है ज सिरॉट्बिन जोुद अगर भोए और और ये प्वाइन चार्ज है अगर यह लोगी Lei for example पॉइंट चार्ज से अभी हो is तो कमेंटिकली अगर यह पॉइंट जा निगेटिव होता फर एंपन माइन इनग पर उठाइन तो आपर प्लस हो जाता यहां पर उजाता यहां पर प्लस हो जाता क्योंकि दिए माइनट जाता इसको प्लस कर देता है और इसको प्लस कर देता है यही तरीका करना था आपको ई रो ही निकालना है और यानि रो एल डिवाइड बाइड बाइड टू पाई आपको दो चीजा निकालनी है एक तो रो यानि minimum distance from the line to the point and a row क्या दो चीजा आपको निकालनी है by default this row is not the same which was the row coordinate या यह यह मेरी minimum distance है के बीच में, similarly arrow vector is not the unit vector which we have studied in cylindrical coordinate system, it is slightly, it is very much different, अब मैंने आपको question थोड़ा change कर दिया, question मैंने ये बुला कि अगर मैं इसको थोड़ा दाइगा, आपके देखलू, इस थोड़ा सा असान हो जाना समझना, this is x-axis, this is y and this is z, question दे रखाया है कि x equal to 1, x equal to 1 और z equal to 2, z equal to 2 मतला z equal to 1, z equal to 2 यहां है and for all y, for all y, the line is located like this, ठीक है, minus infinite से लेके infinite तक line कुछ ऐसे रखिया, और field आपको निकालनी है यहां पर, ठीक है, तो इस line के coordinate क्या होँगे, इस line के coordinate होँगे, x equal to 1, y equal to y, z equal to 2, यही तो होगा, for all y, for all y, that means y के coordinate, आपको field निकालनी है, यहां पर, यह, कुछ इधर की तरफ field आएगी, ठीक है, और यह वाला point, minimum distance यह वाली होगी, perpendicular distance, यह वाला point क्या होगा, this point will be 1, comma, यह वाला point क्या था, 0, 0, 0, 0, तो जो इसके y के coordinate है न, वो ही आप यहां रख दोगे, 1, comma, 0, comma, 2, यह point ऐसा आएगा, जिस point से, इस point की distance हमेशा minimum होगी, perpendicular distance होगी, ठीक है, तो, रो आप निकालने होगे, रो निकालने के लिए, X2-X1 का स्क्राइब, यानि 0-1 स्क्राइब, रो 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 स्क्राइब, र प्लस 0-0 A Y cap. प्लस 0-2 A Z cap. तो मैंने के वल एक छोड़ा चेंज करा. इस्ट फ़ दा लाइन चार्ज तो बी अट Y axis, मैंने उसको Z axis, Z axis की देगे, मैंने उसको Y axis पर रख दिया. तो मेरा arrow vector कितना आया? arrow vector will be minus A X cap. minus 2 A Z cap. ठीक है बच्चो? यस सर्थ. लेकिन अगर मैं ऐसे करता हूँ, तो भी इन दोनों questions में एक गलती है. जल्दी से बताओ मुझे गलती क्या है? दोनों questions में एक गलती है. अगर मैंने निकाली नहीं, आप गलती है. जल्दी से बताओ गलती क्या है? जल्दी से बताओ क्या है. ज़र उसको करते बन माइनोस जीरो. नहीं. इमोक्स कैप. नहीं, नहीं, नहीं. A rho cap is what? unit vector. आया ना? unit vector है ना? क्या ये unit vector है? ये नहीं है. ये unit vector नहीं है. तो अगर A rho cap निकालोगे आप, तो क्या करोगे आप? A rho cap will be? this is not arrow cap, this is not arrow cap, arrow cap will be minus A x cap minus 2 A z cap divide by mod of this, mod of this is root 5, and then you can write it as this, odd this, टिक्ए बच्चो, अधी बहुत छोटी सी गलती है, हमें दो चीज़े निकालनी है, रो और arrow cap, इस तरीके से मुझे अभी निकाला, इस तरीके से मुझे एरो cap नहीं मिला, मुझे मिला यहां से ले करके यहां तक का vector, और मुझे यहां से ले क陽 तक का unit vector चाहिए, तो मुझे इस vector से magnitude से इस vector को divide भी दरना पड़ेगा है ना suppose आपने ये वाला r vector निकाला तो आपने a rho vector को लिखा कि a rho vector is what a rho cap is r vector divided by mol r then you can say ये ये है मेरा ये unit vector हुआ यहाँ पे अगर मैं इसको solve करता हूं तो ये unit vector नहीं है this is not unit vector ये ये वाला vector आया ये वाला vector यहां से लेके हाथा के वेक्तर आया मुझे इस direction में unit vector चाहिए वाद्ला मुझे इसके magnitude से divide रहना पड़ेगा तो ये unit vector should be like this सब्सक्राइब आगया जरू पर वाला जो question कराया तो उसमें भी एई खोला करेंगे पाइब करेंगे तब आशर जो भी आया वो ठीक हाजाएगा ठीक है ठीक है ठीक है Sudhir विने उसमें थीक है भौशिक ठीक है वेटे ये से छलांड अब मैंने आपको लास्ट रॉन पर असायन्मेंट टू के कुछ क्वेचेन्स डिसकस कर रहे थे आप ये जैटो अपने कॉर्साइन्मंट करना शुरू कर रहा है या नहीं कॉन कॉंसे questions मैंने 8-9 questions discuss कर लिये थे आई थे सारे questions हो रहे हैं या कोई रह रहा है जल्दी बोलो कि असाइन्मेंट टू के questions आपने वहने करें या नहीं जो लास्टाइब पर डिसक्राइब सारे कुशन होगा है को सारे नहीं हुए एक दो रहे अभी करें ट्राइब नहीं करा सब्सक्राइब इस लिए question बहुत करता है इस सब्जेक की इस सब्सक्राइब आपको लास्टाइम पर यह बताया था कि यह कुछ ऐसा है this is x and this is y for all z, z equal to 0 हम अजून कर सकते है तो कुछ यह वेक्टर है circulation दे रखा है कुछ इस डिरेक्शन में this value is 1,1 this value is 2,0 this value is 00 आपको एक वेक्टर दे रखा है f यह आपको एक वेक्टर दे रखा है आपको close line integral f.dl निकालना है दूसरा कोशन आपको इसको justify करना है the surface integration of dell cross f.dl तो आप इसको तीन segments में divide कर लो पहला segment है यह दूसरा segment है यह और तीसरा segment है यह पहले line segment के लिए differential length निकालना हो dl यह आपको बता चुपा हो शाय dl1 दूसरे line segment के लिए dl2 और तीसरे line segment के लिए आप differential length निकालना है और फिर इस वाले formula में आप f.dl1 plus f.dl2 plus f.dl3 रखते हो अब जब dl1 आप इस बारे line के बात करोगे तो यहाँ पर केवल x change हो रहा है x2 से 0 आ रहा है यहाँ पर x change हो रहा है 0 से 1 y भी change हो रहा है 0 से 1 तो यहाँ पर तो differential length होगी dx ax plus dy ay लेकिन value आएगी x की 1 से 2 और y की 1 से 0 तो जब आप इसको solve कर लोगे तो यह आपका circulation आजाएगा f.dl अब आपको क्या करना है आपको del cross f निकालना है तो आपको पता है ax cap ay cap और az cap यहाँ देल बाइडल x देल बाइडल y देल बाइडल z ax ay और az निकालने का फर्मुला है ना ऐसी निकालते हैं हो कर्ण तो आपका देखो घ्राम से अजर मैं AX निकालोंगा एक्स क्या हो जाएगा तो प्लस देल बाइडल जाएगा माइनस डेल बाइडल जाएगा यह जाएगा नहीं अजरा इसको देखो अगर इसको देखेंगे तो यह और यह होगा यह तो जीनो यह हो गया यह मैं ट्रेमिट्वाज हई नहीं तो यह जीनो आइडल प्लस जीन के लिए को देल न था वाल कि सो इसको सॉ ओकर लो जाए तो एचीज तो जिजिरू हुजा है इह चीजभा हुजाएगा यसा मेरा , या क्या मेरा क्या हुजाएगा? इस को सॉपीज एं गरेक्टन है या सॉपंस मेडेर। कि अब मैं क्या करूंगा अब मैं उसको स्वाल करूंगा सोड़ा साथ तो सर्फेस इंट्रीशन को स्वाल करने के लिए दो तरीके से कर सकते हैं मैं यहां दुबारा बता रहता हूं तो बड़ा बना लेता हूं एक तो अगर मैं स्क्रिप मानू ऐसे अगर मैं स्क्रिप को देखूं तो यह स्क्रिप क्या है यह स्क्रिप बेसिकली बी एक्स है क्योंकि इंक्रिमंट इन डी एक्स और ऐसे ही मैं अगर स्क्रिप को कुछ ऐसे फॉर्म में मानू तो यह स्क्रिप क्या हो जाएगी इस यह स्क्रिप को देखता हूं तो यह स्क्रिप कहां से कहां तक बरी हो रही है फिस वेरीं फॉर्म आपको यह दोनों कोडिने रेवर हैं, तो आप इस लैंग की कोईशन निकाल सकते हो, यह लैंग की कोईशन कैसे होगी, आप सीरी सीरी निकाल ले न, y1 equals to y2 minus y1 over x2 minus x1 into x minus x1, यह होता है न, लैंग की कोईशन, ठीक है, यह यह है x1 y1 और यह है x2 y2, y minus 1 equal to y2 यानी 0 minus x2 x y1 यानी 1 divided by x2 यानी 2 minus x1 यानी 1 into x minus x1 यानी 1, ठीक है, यह जाए y minus 1 equals to y minus 1, y minus 1, ठीक है, equals to minus का 1, x minus 1, तो y minus 1 equals to minus x plus 1, यानी x plus y equal to 2, यह लाइन की कोईशन हो जाएगी इस वाले के लिए, x plus y equal to 2, अब आप क्या करोगे, अब आप इसको दो तरीकी से vary कर सकते हो, इसको दो बार्डम रेक कर लिया आपने, यहाँ पे अलग boundary है, यहाँ पे 0 से y तक vary हो रहा है, यहाँ पे 0 से 2 minus x vary हो रहा है, यह 2 minus y vary हो रहा है, ठीक है, तो integration 0 to y और दूसरे वाले में integration 0 to 2 minus y, यह हो गया x, और यह integration क्या होगा, यह integration होगा, पुरा 0 से लेकर 2 तक, 0 से लेकर 1 तक और 1 से लेकर 2 तक, तो यहाँ पर x की value हो जाएगी, 0 से 1, y के value हो जाएगा, प्रस यहाँ पर हो जाएगा, बड़ी से लेकर x की, और फिर उसके इस इसाफ से आप इस integration को solve कर लोगे, इस area को निखाले, तो आपका f dot ds आ जाएगा, surface area आएगा automatically, minus az cap में, az cap में ही आपका, यह आ रहा हा, जो वेक्टर निखाल रहा हा हम नहीं, az cap में आ रहा हा हूँ, az will be 1, और बाकी सारी जो value आएगी, वही मेरा इस circulation की value होगी, जब यह एक scalar quantity है, it's better, ठीक है, बिच्चो कर लोगे, ठोड़ असा लेंदी है, लेकिन process अगर संज्या आ जाए, तो आपको असान सा लगए, ठीक है, next question, next question था, उसमें मैंने आपको दे रखा था, d, हमने कितने question discuss कर लिए थे, 9, 9 कर लिए, 10 रहे कहता था, 10, 11, 12, 13, 14, 15 करा लिए, ठीक, यह 10 question है, 10 question में, आपको वेक्टर दे रखा है, d, वो दे रखा है, 2, row, z square, a row क्या, less, row cost square 5, a z, यह आपको दे रखा है, और आपको निकालना है, closed surface integration of d dot d s, अब वो रिजन क्या दे रखा है, रिजन दे रखा है, row is varying from 2 to 5, 5 is varying from 0 to 2 5, and z is varying from minus 1 से 1, फिक है, अब देखो, यहाँ पर row equal to 2 है, row equal to 5 है, अगर मैं इसके डाइग्राम को देखूं, तो यह कुछ ऐसा है गा, row equal to 2, row equal to 5, फिक है न, और z equal to minus 1, is that equal to 1, यह मेरा X है, यह Y X इस थी, यह Z X इस थी, बच्चों दिख रहा है ना आपके लोगों, यहाँ पर O equal to 2 है, यहाँ पर O equal to 5 है, यहाँ पर Z equal to minus 1 है, यहाँ पर Z equal to 1 है, और 5 equal to 0 मतला, 5 equal to 0 यहाँ पर, और 5 equal to 2 है मतला, मूं करके यहाँ पर, तो 5 equal to 0 से लेकर 5 equal to 2 है, यहाँ आप मुझे बताओ, इसकी टोटल कितनी सर्फेसे होंगी, How many total surfaces are there? जन्दी बताओ बच्चों, एक तो सर्फेस होगी जो इसकी आउटर वाली सर्फेस होगी, अंदर की तरफ, एक होगी आउटर सर्फेस, एक होगी इनर सर्फेस, एक होगी इसका टॉप, एक होगी टॉप, और एक होगा इसका बॉटम वाला सर्फेस, बॉटम, अच्छा बाकी दो जो आप कहा रहे हो थे, वह बताओ कौन बंच होगी, मुझे कुछ दिख रही हैं, मुझे तो चार दिख रही हैं, बताओ कौन के रहा थे, जरा बताओ मुझे, छे कैसे हैं अगर है तो, फोलो, छेता होती हैं, जब मैं फाई की वैल्यू जिरो या प्री सिस्टी ना लेकर के कोई और वैल्यू लेता, क्योंकि फाई इकोल टू अगर मैं सपोस्ट 90 लेता, तो फाई कोल टू 90 बंदर य एक्सस पर आता हैं ना, जब फाई कोल टू 45 लेता तो एक्स और वाई की बिंस पर आता हैं, तो आटमाटिकली मेरे पास ये वाली सर्फेस भी आती है, करते हैं, तो एक बाई एक सर्फेस भी आता है। तो एक सरफेस यहाली होती यहिख फॉप लिया और जाहन से यह कहलता है लगी सब्सक्राइब अगर मैं यहां से शुरू करता तो एक स्रफेस यह वाली तो यहां कोई सर्फस निया आईगी तो टोटल चार सबसी एक टॉप एक बॉटम एक आउटर सिलिंडर एक इनर सिलिंडर जब आपको लास्ट पे मैंने असाइंडमेंट कराया था तो मैंने आपको इस सारे बत बताये थे कौन-कौन से के डिफरेंशिल लेंथ डिफरेंशिल सर्फेस एरिया और डिफरेंशिल वॉल्टिम हो सकती है अलग-अलग केसिस के लिए तो अब आप इस क्वेशन को देखो जहां से डी डॉट बीएस को अपने क्या करा आपने चार पार्ट में ब्रेक कर लिया एक हो गया टॉप एक हो ग आपकी इनर सिलिंडिकल सर्फेस ठीक है मच्चो क्लियर है अब तो कंफ्यूज नहीं होगे कि चाह रहें अच्छे हैं और इन सारे ही केसिस में आपको क्या निकालना है आपको निकालना है दी डॉट बीएस अब आप ज़र ध्यान से देखो रो अब यह स्रूवई आपका एजड़ कैप वेक्टर आएगा तो पर बॉटम पर एजट क्या वेक्टर आएगा इन दोनों के ना अएगा यह नहीं क्योंकि इस वाली साफ पर लेटेट नहीं होडा जब ज़ेट चेंज नहीं होडा घॉट अ को आप मुझे बता हो यहां पर एक तो रो चेंज़ हो रहा है और आए जब रो चेंज होता है तो डिफेशल ने पितने होगा एग फिरों के लिए रो और फैई तो आप automatically ds vector लिख सकते हो top के लिए कितना आ जाएगा that will be rho d rho d5 az cap और top वाली surface इसका मतलब z equal to plus 1 है ऐसे ही अगा आप bottom के लिए कितना हो जाएगा rho d rho d5 minus az cap at z equals to minus 1 ठीक है बच्चो similarly जब मैं cylindrical surface के लिए करूँगा cylindrical surface के लिए मेरे के पास दो surface है एक outer surface और एक inner surface outer surface के लिए vector होगा a rho cap और inner surface के लिए अंदर इस जाएगा vector away from the volume that is minus a rho cap ठीक है तो जब a rho cap आएगा तो इन दोनो differential length का multiply करेंगा सर्फेसरिया के लिए तो outer के लिए कितना होगा outer के लिए surface रिया होगा rho d5 dz plus a rho cap और इस पूरी surface पर रो कितना होगा outer के लिए outer के लिए और inner के लिए कितना होगा बच्चो आवाज आ रही है न आप लोगो यहां पर अंदर वाली surface के लिए रो होगा टू next question discuss लेते है पड़ा पड़ से time होने वाला है next question उसमें मैंने क्या दिया था उसमें मैंने बोला था आप से कि let me come to this point easy question के लिए divergence theorem प्रूफ करनी है divergence theorem प्रूफ करनी है easy question के लिए बताओ कैसे करोगे आपको क्या निकालना है आपको निकालना है डेल dot d यह निकालना हो गया divergence theorem निकालने के लिए पर दियवर्जन निकालना पड़ेगा आपको और जैसे हमें divergence निकाला वैसे ही आप क्या करना होगे closed surface integration of d dot ds must be equal to what must be equal to volume integral of del dot d db del dot d आपने निकाल लिया और db आप लगा दोगे रो d row d pi d z और limit आपकी वह लग जाएंगी कितनी limit लगेगी row equal to 2 से row equal to 5 तक pi equal to 0 से pi equal to 2 pi और z equal to minus 1 से z equal to 1 यह आपको अंसर आजाएगा यहाँ पर आप del dot d की value निकालना होगी तक यह आप इन चारों को एड करने के बाद जो आंसर निकालोगे वह आपके बच्चों ऐसे ही मैंने अगला question दिया है अगले question में question number 12 तो बहुत असान है आपको एक vector दे रखा है a vector जोगी है केवल a x cap आपको इसको a r a theta और a 5 मतलब cylindrical coordinate system में convert रहा है sorry spherical system में convert कर लोगे आपको matrix आला formula पता ही है और आपको point दे रखा है point दे रखा है point r equal to 2 theta equal to 1 radian और 5 equal to 0.8 radian तो आप calculator में sin theta cos phi cos theta sin phi वाली value निकालोगे तो यहाँ पर degree नहीं है ध्यान हाना radian दे रखा है तो आप calculator में radian set कर लोगे तब वाली value यहाँ रखोगे तो आपको sin theta cos phi या cos theta sin phi वाली values को in terms of radian निकाल करके इसको matrix कर में convert करके फिर वहाँ पर रख दे नहीं आपका answer आ जाएगा ठीक है अगला question दे रखा है मैंने r equal to 2 theta 2 से 4 r equal to 2 to 4 theta equal to 30 to 50 पी और pi equal to 2260 automatically लिए एक volume बनना होगा तो इसमें r theta 5 तीनों change हो रहे हैं तो एक volume बनना है volume बनना है अब आपको क्या निकालना है आपको volume निकालना है इसका पहली बाग चुई है volume निकाली लोगे आप क्या होगा r square sin theta d r d theta d 5 r kilomet 2 to 4 theta kilomet 30 to 50 5 kilomet 2260 ठीक है यह हो गया उसके बाद आपको total area निकालना है total area of enclosing surface अब अगर volume बननता है तो total 6 surface होँगी तो 6 surface का surface area निकालो और उसको add कर दो suppose top बली surface आई एक bottom वाली surface आई एक left वाली आई एक right वाली आई एक front आया d s 5 और एक back आया इन सारी surface के जोड़ करके आप फैड कर दो वो आपका total area आजाएगा और तीसरा मैंने बोल रखा आपसे च्राही आपको अन् Budget एज लेंद निकाल निकाल्नी है आपको है I तो एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यारा और बारा तो तल बारा डिपरेंचे लेंज हैं यह बारा डिपरेंचे लेंज आपको निकालनी है तुमकी लेंज निकालनी है ठीक है यहां तो मैंने रखा है स्वेरिकल कोडिनेंट में वहां पर मैंने सिलेंड्रिकल में दिया है रो इकोल तु थी तु फाइव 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 हंड़ेट से वन थर्टी और जेट री से 4.5 तो यह भी एक वॉल्यूम बनाएगा इसमें भी टोटल छे सर्फेस होंगी बारा ल आपको यह एक जान और टोंग में लॉंडल आपको में उन में आपको लोम स्ट्राइड स्टेट लाइन जुँद्याओं हुगी की टींऊड उर्टीं में अमे sophomore टॉल्यकी स्वाहश्यर्ड पर्रिश भॉन में और इसमें के दिए तो में इंटिपाइ कर लो जैसे इसमें लेके यह वाली इन दोनों को देखानी है और यह मैक्सिम दिस्टेंस और यह वाली और यह वाली यह वहाली अनुस्टेंस होगी अब मैं सेशन करें